हेलो प्यारे दोस्तों, Eg Tricks में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे खिलाडियों की संख्या अलग अलग खेलों में। दोस्तों इसमें हम लोग टोटल पंद्रह अलग अलग खेल के में कितने खिलाड़ी होते हैं उसको कवर करेंगे और लास्ट में वर्ल्ड कप और फीफा कप कब स्टार्ट हुआ था उसको भी ट्रिक से mnemonic मेथड से देखेंगे। और ये सारा पंद्रह जो भी हम लोग लेंगे इसको भी mnemonic मेथड से एम सी क्यू के तौर पर रहेगा। तो ये आपके लिए रिवीजन भी हो जाएगा और एम सी क्यू तरीके से मैं याद भी करवा दूंगा। तो दोस्तों ये बहुत ही छोटा वीडियो होगा, आप लास्ट तक बने रहेंगे और सारी चीज़ को हम लोग कवर करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला, बास्केटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? A six, B seven, C five, D eight. दोस्तों अगर ये सारे आंसर आते हैं आपको तो ऑलरेडी आप टिक लगाते चलोगे। मैं एक सेकंड का टाइम दूंगा, उस टाइम में आप इसको मार्क कर लोगे आंसर। अगर फास्ट लगेगा तो वीडियो को पॉज कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर आपने टिक लगा चुका होगा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो देखेंगे। पहले देखिए बास्केटबॉल कैसे आपको याद रखना है mnemonic मेथड से कि बास्केटबॉल जो होता है ना दोस्तों, बास्केटबॉल तो कितने खिलाड़ी होते हैं आपको बस याद रखना है कि जो बास्केट होता है, जो आप बास्केट लेके जाते हो ना बाजार बाजार लेके जाते हो तो उसमें क्या लाते हो? साग सब्जी लाते हो ना। बास्केट में क्या लाते हो? साग सब्जी इसमें पूरा भर के लाते हो। तो बस आपको याद रखना है क्या कि बास्केट में आपने क्या भर के लाया? आलू भर के लाया। क्या लाया दोस्तों? आलू भर के लाया। तो बस आपका क्लियर हो गया आलू। तो बस आलू को डिकोड कर दीजिए। तो आलू में एल का ही कोड होगा, ए का नहीं होगा, यू का नहीं होगा। तो बस एल का कितना होता है? फाइव होता है। तो आपका आंसर आ गया C is the right answer. तो बस ये क्लियर हो गया। तो जब भी आएगा बास्केटबॉल तो बास्केट में क्या लाते हैं? आलू। क्लियर हो गया पाँच, C is the right answer. अगला दोस्तों पोलो। अगला कौन सा है दोस्तों? पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं? ठीक है, A A five, B four, C three, D six. मेरे ख्याल से आपने टिक लगा लिया होगा। दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो देखेंगे। पहले देखिए पोलो, पोलो से आपको याद रखना है पोलियो। क्या याद रखना है? पोलियो। तो पोलियो दोस्तों ईयर में पिलाया जाता है, ईयर में पिलाया जाता है, ठीक है, ऐसा करके एक साल में एक बार पिलाया जाता है ना, आपको पता है। तो बस आपको याद रखना है कि जो पोलियो होता है ये ईयर में पिलाया जाता है, तो एक साल में। तो ईयर में देखिए वाई का नहीं होगा, ई का नहीं होगा, ए का नहीं होगा, सिर्फ आर का होगा। और आर का कितना होता है? फोर होता है। फोर किधर दिख रहा है? B, B is the right answer. अगला दोस्तों तीन नंबर, हॉकी में कितने खिलाड़ी होते हैं? ए ग्यारह, बी नौ, सी पंद्रह और डी सात। मेरे ख्याल से आपका आंसर टिक लग चुका होगा। दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो देखेंगे। पहले देखिए हॉकी, आप बहुत बार न्यूज़ में सुने होंगे ना कि हॉकी स्टिक से हॉस्टल में लड़का को मार दिया और लड़का का डेथ हो गया। तो बस आपको याद रखना है क्या कि हॉकी स्टिक से इतना मारा गया कि लड़का का क्या हो गया? डेथ हो गया। क्या हो गया? डेथ हो गया। क्लियर है? तो बस आपको याद रखना है डेथ, कि हॉकी स्टिक से मारने के बाद क्या हो गया? डेथ हो गया। डी का कोड वन होगा, ए का नहीं होगा, ए का नहीं होगा, एच का नहीं होगा, टी का वन होगा। तो वन वन कितना हो गया? इलेवन। तो हॉकी में कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों? ग्यारह होते हैं। तो मेरे ख्याल से ये क्लियर हो गया। जिमास्ट जिम्नास्टिक में कितने खिलाड़ी होते हैं? A six, B seven, C five, D eight. मेरे ख्याल से आंसर आपका टिक लग गया होगा।
दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो देखेंगे। पहले देखिए, जिम्नास्टिक आप देखे होगे, कभी भी यूट्यूब या कहीं पे भी वीडियो देखे होगे तो जिम्नास्टिक में क्या होता है कि मान लो ये बैरियर बनाया जाता है, ये बैरियर है, इसको ऊपर फांगना है, तो इधर से क्या करते हैं लोग स्पीड में दौड़ते हुए आते हैं और इसको एक जंप करते हैं। तो देखिए ध्यान से, ये ऐसे करते हुए ऐसे करते हुए एक वेव बनाते हुए ऐसे करके जंप करते हैं। तो बस आपको याद रखना है कि जिम्नास्टिक में जो लोग आते हैं वो वेव की तरफ क्या होते हैं, वेव जो वेव होता है ना हमारा, वेव की तरह क्या होते हैं वो ऐसे करते हुए उसको पार करते हैं। तो बस आपको याद रखना है वेव, जिम्नास्टिक में क्या होता है वेव की तरह। तो बी से कितना होगा, डब्लू का नहीं होगा, ए का नहीं होगा, ई का नहीं होगा। बी का कितना होता है दोस्तों, एट होता है। बी का कोड क्या होता है, एट होता है। तो एट कहाँ पे दिख रहा है, डी। तो बस जिम्नास्टिक में वेव की तरफ आता है और बी का कितना होगा, एट होगा। वाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं, वाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं, कैसे याद रखेंगे, देखिए ध्यान से। ए पहले ऑप्शन देख लीजिए, ए का सेवन, बी का नाइन, सी फोर और डी फाइव। आपका आंसर टिक लग गया होगा दोस्तों। इसको याद कैसे करना है, देखिए वाटर पोलो, पोलियो जब पिला रहे थे ना उसमें अगर वाटर मिला देंगे तो क्या पड़ जाएगा, वीक पड़ जाएगा ना। देखो लोगों को क्या करना था, डायरेक्टली पोलियो पिलाना था, अब उसमें वाटर मिला दिया तो लोग क्या हो जाएंगे, वीक हो जाएंगे ना। पानी जैसे मिलाओगे तो वो पिलाएंगे। तो देखिए डब्लू का नहीं होगा, ई का नहीं होगा, ए का नहीं होगा, के का कितना होगा, सेवन होगा। के का कितना होगा, सेवन होगा। A is the right answer. Clear है। आगे देखिए, फुटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं, ए ग्यारह, बी नौ, सी सेवन और डी बारह। मेरे ख्याल से ये आंसर आपको याद होगा, इसको बताने का ज़रूरत नहीं है। फुटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों, ग्यारह होते हैं। तो डायरेक्टली इसका आंसर कितना हो जाएगा, A is the right answer, A is the right answer. Cricket में कितने खिलाड़ी होते हैं, क्रिकेट में कितने खिलाड़ी होते हैं, इसको भी बताने का ज़रूरत नहीं है। क्रिकेट में कितने खिलाड़ी होते हैं, ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। तो मेरे ख्याल से B is the right answer. ठीक है। बैडमिंटन में कितने खिलाड़ी होते हैं, ए ए में ए और दो, बी में दो या तीन, सी में तीन या चार और डी में चार और पाँच। तो इस तरह का ऑप्शन इसलिए है क्योंकि इसमें क्या होता है, डबल होता है, सिंगल होता है, ठीक है, तो इस तरह करके ट्रिपल होता है, चार का ग्रुप होता है, तो ग्रुप में खेला जाता है। वन वन का ग्रुप खेला जाए या फिर टू टू का ग्रुप खेला जाए या फिर थ्री थ्री का ग्रुप खेला जाए, ऐसा करके होता है। ठीक है। तो बैडमिंटन में कितना होता है, तो मेरे ख्याल से आंसर टिक लग गया होगा, या तो सिंगल होता है या तो फिर डबल होता है। तो ये is the right answer. अगला, टेनिस में कितने खिलाड़ी होते हैं, ए चार और पाँच, बी तीन और चार, सी दो और तीन, डी एक और दो। मेरे ख्याल से आंसर टिक लग चुका होगा आपका। दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा, D, D is the right answer. एक एक सिंगल सिंगल खेला जा सकता है या फिर डबल डबल खेला जा सकता है। तो सिंगल आप सुने होंगे, सिंगल और डबल टेनिस में, ठीक है। अगला, स्क्वैश में कितने खिलाड़ी होते हैं, स्क्वैश में कितने खिलाड़ी होते हैं, इसमें भी सेम चीज़, दो और तीन, एक और दो, तीन और चार और चार और पाँच। मेरे ख्याल से आंसर टिक लग चुका होगा दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा B is the right answer. इसमें भी सिंगल सिंगल खेले जाते हैं या फिर डबल डबल खेले जाते हैं। तो मेरे ख्याल से आपको ये पता है, देखिए ध्यान से, eight number badminton, nine number tennis और टेन नंबर स्क्वैश, तीनों में क्या होते हैं, सिंगल सिंगल खेले जाते हैं या डबल डबल खेले जाते हैं। तो मेरे ख्याल से इसका आंसर आपको समझ में आ गया होगा। आप देखो इसको याद कैसे करना, याद बिल्कुल भी नहीं करना, आसान है। अब टेनिस में देखते हो ना, टेनिस बहुत फेमस है, तो आपको पता है क्या कि डबल और सिंगल खेला गया, ठीक है। तो जब सानिया मिर्जा खेलती थी तो ऐसे करके बोल लिया था ना कि डबल और सिंगल खेला जा रहा है, ठीक है। तो ये आपको याद है, तो बस आपको याद रखना है डबल या सिंगल ये तीनों होता है, बैडमिंटन, टेनिस और स्क्वैश। आगे देखिए रग्बी में कितने खिलाड़ी होते हैं, रग्बी में कितने खिलाड़ी होते हैं, ए ग्यारह, बी तेरह, सी पंद्रह, डी सोलह। मेरे ख्याल से आंसर आपका टिक लग चुका होगा। दोस्तों आपको बस याद रखना है कि रग्बी, जो भी रग्बी का मैच होता है दोस्तों वो हमेशा क्या होता है, दिल्ली में होता है। कहाँ पे होता है, दिल्ली में होता है। क्लियर है। तो बस आपको याद रखना है कि रग्बी का मैच कहाँ पे हो रहा है, दिल्ली में। डी का वन होगा, एल का फाइव होगा, कितना हो गया पंद्रह, पंद्रह। C is the right answer, C is the right answer. तो रग्बी कहाँ खेला जा रहा है, दिल्ली में खेला जा रहा है। और दोस्तों मेरे ख्याल से रग्बी जो है स्कॉटलैंड का राष्ट्रीय खेल है, आपको पता है, ठीक है। खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं, खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं, A seven, B eight, C ten, D nine. मेरे ख्याल से आंसर आपका टिक लग चुका होगा। दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो देखेंगे। पहले देखिए खो खो, खो खो मतलब जब खांसी आता है तो खो खो करते हैं ना, तो बस वही बोला जा रहा है, आप खो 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 आप मत करो, खो खो आप मत करो। क्यों? क्योंकि अभी कोरोना का टाइम है, खो खो करोगे तो पिटाई होगे भी, ठीक है। तो बस आपको याद रखना है खो खो आपको नहीं करना, तो खो खो आप मत करो, आप खो खो मत करो। तो पी का कितना होगा, नाइन होगा। बाकी बात ए ए का कोड नहीं होता है, पी का नाइन मतलब D is the right answer. Volleyball में कितने खिलाड़ी होते हैं, वॉलीबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं, A six, B seven, C nine और डी इलेवन। मेरे ख्याल से आंसर आपका टिक लग चुका होगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो देखेंगे। पहले देखिए वॉलीबॉल, वॉलीबॉल आपको पता है ना, जब भी आप देखोगे क्या कि गोवा या बीच, कहीं पे भी बीच में देखते होगे तो क्या देखते होगे कि यहाँ पे लोग क्या करते हैं, वॉलीबॉल खेलते हैं। क्या करते हैं, वॉलीबॉल खेलते हैं, ठीक है। नहीं तो आप पिक्चर एक बार देख लीजिए कि गोवा में बहुत ज़्यादा खेला जाता है क्या, वॉलीबॉल खेला जाता है बीच पे। तो बस आपको याद रखना है क्या कि वॉलीबॉल कहाँ पे खेला जा रहा है, गोवा में खेला जा रहा है। कहाँ पे खेला जा रहा है, गोवा में खेला जा रहा है। तो बस ओ का नहीं होगा, ए का नहीं होगा, जी का कितना होता है, सिक्स होता है। तो six is the right answer, A is the right answer. तो वॉलीबॉल का सिक्स हो जाएगा। आइस हॉकी में कितने खिलाड़ी होते हैं, तो आइस आपको बस ये भी याद रखना है कि जो आइस आइस होता है ना, आइस कहाँ पे पाया जाएगा, जहाँ पे बीच होगा, तो बीच गोवा में भी, इसको भी याद रखना है गोवा। तो देखिए दो चीज़ याद रखना है क्या कि ये आइस हॉकी कहाँ खेला जाता है, गोवा में खेला जाता है। तो गोवा को डिकोड करेंगे तो फिर से वापस कितना आ जाएगा, जी का सिक्स होता है, तो six is the right, D is the right answer. तो आपको याद रखना है वॉलीबॉल और आइस कहाँ खेला जा रहा है, गोवा में खेला जा रहा है। कबड्डी में कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों, इसको बताने का ज़रूरत नहीं। कबड्डी में कितने खिलाड़ी होते हैं अगर नहीं याद है फिर भी आपको याद रखना है क्या कि कबड्डी में वीक लोग नहीं खेल सकते हैं। वीक लोग खेलेंगे कबड्डी तो ऐसे उनका पैर हाथ टूट जाएगा, तो वीक लोग कबड्डी में नहीं खेल सकते हैं। कौन लोग नहीं खेल सकते हैं, वीक लोग। तो ये तीन डिजिट का नहीं होता है। तीन डिजिट का क्यों नहीं हो, क्योंकि ये वोवेल्स है। अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो आपको ये सारा चीज़ पहले देखना पड़ेगा, छोटा सा आपको समझ में आना पड़ेगा कोड क्या होता है। के का कितना होगा दोस्तों, सेवन होगा। के का कितना होगा, seven. Seven is the right answer. Clear है। तो पंद्रह ये पूरा हो गया। आगे देखिए ध्यान से, फीफा कब से शुरू हुआ, फीफा कब से शुरू हुआ और वर्ल्ड कप कब से शुरू हुआ। तो दो टॉपिक देखेंगे ध्यान से, पूछा जाता है एग्जाम में कि फीफा कब से शुरू हुआ। तो बस आपको याद रखना है क्या कि फीफा, जब फीफा मैच होता है तो क्या करते हैं लोग, बाजार बंद करके देखने के लिए चले जाते हैं, बाजार बंद करके देखने के लिए चले जाते हैं। बाजार बंद करके कहाँ जाते हैं, फीफा देखने के लिए। तो बी का कोड कितना होगा, नाइन होगा। जेड का कोड कितना होगा दोस्तों, एस और जेड का वैल्यू कितना होता है, ज़ीरो होता है। आर का कितना होगा, फोर होगा। तो क्लियर हो गया, एक आगे लगा दीजिए। तो उन्नीस सौ चार में का क्या हुआ था, फीफा का स्टार्टिंग हुआ था, मतलब शुरू हुआ था। फीफा का स्टार्ट कब हुआ था, उन्नीस सौ चार में हुआ था। वर्ल्ड कप कब शुरू हुआ, तो वर्ल्ड कप देखिए ध्यान से, वर्ल्ड कप शुरू कब हुआ, आपको क्या याद रखना है कि खाना वाना पका लो, खाना वाना पका लो, खाना पका लो, वर्ल्ड कप देखने जाएंगे। मतलब टीवी मान लो कि घर में टीवी में वर्ल्ड कप चलने वाला है, तो क्या बोलते हैं लोग, खाना जल्दी से पका लो, खाना जल्दी से पका लो, वर्ल्ड कप देखेंगे। तो पका लो, पी का कोड नाइन होगा, के का कोड सेवन होगा, एल का कोड फाइव होगा, एक आगे लगा दीजिए। तो उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर में वर्ल्ड कप स्टार्ट हुआ था, ठीक है। और उन्नीस सौ पचहत्तर में ही नेशनल इमरजेंसी लगा था, ठीक है दोस्तों। मेरे ख्याल से पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को इंदिरा गांधी के कार्यकाल में लगा था। और उस समय पे कौन राष्ट्रपति थे दोस्तों, फखरुद्दीन थे। कौन थे, फखरुद्दीन। आपको मैंने याद करने का तरीका राष्ट्रपति सारा बता दिया हूँ, तो मेरे ख्याल से ये क्लियर हो चुका होगा। आपको बस कंफ्यूज नहीं होता है होना है कि बाजार कहाँ था, पका लो कहाँ था, कंफ्यूज नहीं होना। देखिए फीफा जो होता है ना, बहुत ज़्यादा देखा जाता है, वर्ल्ड वाइड में सबसे ज़्यादा फीफा ही देखा जाता है, ठीक है। तो फीफा जब स्टार्ट होता है तो पूरा बाजार ही बंद हो जाता है, सारा बाजार बंद हो गया, सब फीफा देखने चले गए। लेकिन जब वर्ल्ड कप होता है तो घर वाले लोग क्या करते हैं, जल्दी से खाना पका लो, हम लोग सब देखेंगे मैच, ठीक है। तो वो ज़रूरी नहीं कि बाजार पूरा बंद हो या ना हो, बट घर वाले लोग चाहते हैं कि देख ले, ठीक है। तो बस आपको ये दोनों क्लियर रखना है, ठीक है। तो वर्ल्ड कप में खाना पका लो देखने वाले हैं, और फीफा बाजार बंद करो, फीफा चलने वाला है। तो मेरे ख्याल से ये दोनों क्लियर हो गया होगा। तो ये सारा चीज़ आपका कवर हो चुका होगा। इसका पी डी एफ मैं टेलीग्राम पे चैनल पे डाल दूंगा, तो वहाँ से आप इसका पी डी एफ ले सकते हैं। मेरे ख्याल से सारा चीज़ याद हो गया होगा सारा। ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि एक नंबर का पूछा जाता है कि किस खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं। तो मेरे ख्याल से सारा आंसर आपको क्लियर हो चुका होगा। और अगर आपको लगता है आपने नोट्स नहीं किया है इसको, तो नोट्स बना लें, क्योंकि नोट्स बहुत ही इफेक्टिव होता है। तो मेरे ख्याल से दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्रिक के साथ फिर से हम हाजिर होंगे दोस्तों। तब तक के लिए बाय दोस्तों, जय हिंद।